नमस्कार दोस्तों, आप crime tak देख रहे हैं। बात करते हैं गैंगस्टर की शादी की। <laughs> काला जठेड़ी शादी करने वाले हैं अनुराधा से, वो भी lady don है। लेकिन सवाल ये उठता है कि इस शादी को लेकर अब इतनी गोपाल जी चर्चा क्यों हो रही है? चर्चा इसलिए हो रही है क्योंकि दिल्ली के कोर्ट ने पैरोल दे दी है, कस्टडी पैरोल दी है 2 दिनों के लिए, 12 तारीख और 13 तारीख। 12 को शादी है, ऐसा कहा जा रहा है दिल्ली में होगी शादी, और 13 तारीख को गृह प्रवेश है काला जठेड़ी का। काला जठेड़ी के बारे में क्या बताऊं, 2021 में दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने गिरफ्तार किया था और तमाम केसेस हैं। बाकी गोपाल जी, ये जो शादी है इसको लेकर बड़ी चर्चा है।
हाँ, ये शादी और ख़ास तौर से चर्चा इसलिए भी है क्योंकि इसमें जो दुल्हन है वो बड़ा एक मतलब इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है, अनुराधा। अनुराधा का एक तरह से देखा जाए तो ये तीसरी शादी है। अब तीसरी शादी कैसे? तो पहली शादी इसने दीपक मिंज के साथ ये पढ़ती भी थी और दीपक मिंज के साथ ये शेयर मार्केट में काम करती थी। ये अपने अपने दौर में पढ़ाई लिखाई में बहुत अच्छी थी, बहुत। इसने बीबीए किया, इसने एमबीए किया और ये शेयर मार्केट में बहुत पैसा कमाती थी दीपक मिंज के साथ। लेकिन उसके उसी दौरान क्या हुआ कि अचानक इसके ऊपर कुछ देनदारियां बढ़ गई। लोग इसको पैसा देने से कतराने लगे और डिमांड करने लगे जो जिन लोगों ने इसके कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया था। तो उसको लेकर ये जो थी ये एक गैंगस्टर के थ्रू आनंद पाल से मिली। राजस्थान का वो बहुत बड़ा गैंगस्टर था आनंद पाल। और आनंद पाल से मिलने के बाद ये आनंद पाल पर फिदा हो गई और उनके उसके साथ लिव इन में रहने लगी। इस बात को देखकर दीपक मिंज ने इसका साथ छोड़ दिया। तो अब दीपक मिंज के साथ बाद अब ये आनंद पाल के साथ रहने लगी, उसके साथ भी एक तरह से लगभग शादी वाली सिचुएशन थी। और इसी बीच 2017 में आनंद पाल का एनकाउंटर हो गया, वो मारा गया। अब उसके बाद 2 साल तक ये अकेले रहने के बाद <clears throat> इसका संपर्क का लॉरेंस बिश्नोई के ज़रिए काला जठेरी से हुआ और काला जठेड़ी के साथ अब ये शादी करने वाली है। उसका राजस्थान में दबदबा है, काला जठेड़ी जो है वो हरियाणा में ऑपरेट करता है। तो ये दोनों जो है बड़े इंटरेस्टिंग कह सकते हैं। और ये ज़्यादा पुराना नहीं है काला जठेड़ी का रिकॉर्ड, क्योंकि दिल्ली में एक पहलवान की हत्या हुई थी, उसमें सबसे पहले इसका नाम आया था। उसके बाद फिर जेल के अंदर इसने पहलवान सुशील कुमार को भी धमकी दी थी उसमें जान से मारने की, क्योंकि उसके भाई को शायद चोट वोट लग गई थी, उस चक्कर में उसने अपने सुशील को धमकी दी थी। तो सुशील ने पुलिस को कंप्लेंट करके कहा था कि भाई मेरा इससे जान को ख़तरा है। उसके बाद ये बंदा जो था काला जठेड़ी जो है वो लॉरेंस बिश्नोई के संपर्क में आया और वहाँ से ये सिंडिकेट में शामिल हो गया। तो ये है कुल मिला के बड़ा इंटरेस्टिंग कहानी है। एक मोबाइल चोर से ये बहुत बड़ा गैंगस्टर बना है। ये है कुल मिला के इसका हिस्ट्री।
बिल्कुल सही कहा गोपाल जी ने, लेकिन बताता हूँ काला जठेड़ी के बारे में। एक हमने खबर भी लिखी है crimetak.in पर, आप जाकर उसको पढ़िए ज़रूर। जो खबर है वो मैं आपको बताऊं कि काला जठेड़ी का दरअसल इतिहास क्या है। जैसे खुद गोपाल जी ने बिल्कुल सही बताया, एक मुकदमा दर्ज हुआ था दिल्ली में झपटमारी का, चीना झपटी का, उसमें समयपुर बादली में उस वक्त काला जठेड़ी का नाम आया था कि भाई इसने मोबाइल झपटा था, स्नैच किया था, पुलिस ने इसको रंगे हाथों पकड़ा था।
समयपुर बादली में स्नैच किया है।
उसके बाद ये जराइम की दुनिया में बहुत इसका नाम हुआ।
बिल्कुल
क्यों? क्योंकि इसने रंगदारी वसूल करना शुरू की, डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी में हाथ मारने लगा, धीरे धीरे एक गैंग से दूसरे गैंग में जुड़ता चला गया। और आप यकीन मानिए, जो NIA ने इस बार गोपाल जी चार्जशीट दाखिल की थी, उसमें काला जठेड़ी का नाम है।
का नाम, हाँ,
और ये कहते हैं कि लॉरेंस का एक अहम गैंग।
खास खास वो है गुर्गा जिसको कह सकते हैं, क्योंकि जो ये पूरा सिंडिकेट बना है पंजाब और हरियाणा के गैंग का, उसमें ये काला जठेड़ी का गैंग जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट। काला जठेड़ी हो गए, कौशल चौधरी हो गए, इन लोगों का गैंग जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है उस सिंडिकेट में, जिस सिंडिकेट के थ्रू लॉरेंस बिश्नोई अपना पूरा ऑपरेशन को अंजाम देता है।
ये बताते हैं कि lady don अनुराधा जो है वो भी कभी राजस्थान में आनंदपाल से जुड़ी हुई थी, जैसे खुद बताया एनकाउंटर के बाद अब वो उसका गिरोह चला रही थी। लेकिन एक टाइम के बाद अभी इंटरव्यू किया था हमारे संवाददाता अरविंद ओझा ने, जिसमें अनुराधा ने बताया था ये बात कि अब वो जराइम की दुनिया से बाय बाय कह चुकी है, बाहर दावा था वो।
बाहर हो चुकी है, ऐसा उसका दावा था। हाँ
बल्कि ये भी बताते हैं काला जठेड़ी से उसकी नज़दीकियां हुई और उसके बाद वो उसके घर पर ही रह रही पिछले काफ़ी वक्त से।
हाँ, काफ़ी समय से।
अब दोनों शादी करने जा रहे हैं, ये जानकारी है। और इसको लेकर कोर्ट ने परमिशन भी दी है, कस्टडी पैरोल दी है। 2023 में इंटरव्यू हुआ था जिसमें अनुराधा ने कहा था कि अब उसका क्राइम से कोई लेना देना नहीं है। और उसके बाद से लगातार जो है सुर्खियों में तो पहले से ही थी काला
हालांकि इसमें यह है कि अनुराधा जो है वो पूरी तरह से <clears throat> अपना फेस सेविंग करना चाहती है। वो किसी भी तरह से इस बात को क्यों एडमिट करेगी कि भाई वो जराइम की दुनिया में है। लेकिन आज की तारीख में भी राजस्थान का जो सबसे बड़ा गैंग ऑपरेट कर रहा है, कहते हैं उसकी कमांड अनुराधा के पास है, और ये एक तरह से उसके सारे हितों को कंपनसेट करती है लॉरेंस बिश्नोई के। लॉरेंस बिश्नोई के जितने भी ऑपरेशंस राजस्थान में होते हैं उसमें ज़्यादातर में इसका हाथ होता है।
हालांकि इसने तो मना किया कि अब वो किसी, हाँ, अब इसने मना कर दिया कि इसका कोई लेना देना नहीं है।
इसने ये ऑब्वियसली बेशक इसने मना किया।
मैं आपको काला जठेड़ी के बारे में बताऊं, जैसे हमने बताया था कि केस में समयपुर बादली में चोरी के केस में पकड़ा गया, इसके बाद नेटवर्क बहुत बड़ा किया, NIA ने चार्जशीट में मेंशन कर दिया। और आप यकीन मानिए दिल्ली से लेकर राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, तमाम जगहों पर इसके गुर्गे हैं, यूपी भी।
यूपी भी, वेस्टर्न यूपी में भी इसका सहारनपुर तक इसका नेटवर्क फैला हुआ है।
और सोचिए 7 लाख रुपए का इनाम इसके ऊपर घोषित किया था। 2021 में इसको अरेस्ट किया गया था और ये कहते हैं कि ये अनुराधा को भी उसमें अरेस्ट किया था, दोनों एक साथ मिले थे।
हाँ,
ये मैं बता दूं, जो दिल्ली में कांड हुआ था, सागर धनखड़ जो पहलवान की हत्या हुई थी, उसमें जो रेसलर थे सुशील पहलवान, उसको पुलिस ने गिरफ्तार किया था।
पहलवान,
उस पूरे प्रकरण में काला जठेड़ी का एक रिश्तेदार जो था सोनू महाल, वो उसको भी घायल हुआ था, उसको भी सुशील ने पीटा था, ऐसा आरोप है।
घायल, वो घायल हो गया था।
और उसके बाद ये दोनों की अदावत शुरू हो गई थी और ये कहा जाए कि सुशील का दुश्मन बन गया था,
जेल के अंदर उसने बाकायदा सुशील कुमार को थ्रेट किया था और सुशील ने यही बात जब जेल अधिकारियों को बताई और पुलिस को बताई तो सारे लोग परेशान हो गए थे, इसीलिए क्योंकि कहीं अगर जेल के अंदर, क्योंकि ये गैंगस्टर्स हैं, इनके तमाम तरह के नेटवर्क्स होते हैं, उस नेटवर्क का इस्तेमाल करके अगर ये कहीं किसी भी ऐसी वारदात को अंजाम दे देता तो जेल की भी बेइज्जती होती और एक बहुत बड़ा, मतलब बड़ा बड़ा अपराध सामने होता।
थ्रेट किया था। 2020 में काला जठेड़ी पुलिस की कस्टडी से फरार हो गया था। हालांकि 2021 में इसको अरेस्ट किया, लेकिन 2020 का जो वाकया था फरीदाबाद से इसको पुलिस हिरासत में लेकर जा रहे थे तभी ये फरार हो गया था।
हाँ, पेशी के लिए लेके जा रहे थे।
हाँ, तब काफ़ी सुर्खियों में रहा था। यानी काला जठेड़ी का अपना पुराना इतिहास है, सोनीपत से लेकर हरियाणा में तमाम, राजस्थान, पंजाब, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में एक्टिव रहा। अब चूंकि सुर्खियों में इसलिए अब दोबारा आ गया है क्योंकि अब इसकी होने वाली है शादी।
अभी शादी का अनाउंसमेंट आ गया है।
तो इस खबर पर आगे भी हमारी नज़र रहेगी, इसमें अपडेट आपको देंगे। हमने दोनों के बारे में आपको बताया कि क्या रिश्ता है दोनों का, अनुराधा का क्या क्रिमिनल बैकग्राउंड था, कैसे वो अपराध में आई, कैसे कैसे उसके जीवन में उतार और चढ़ाव आए। आनंदपाल से कभी नज़दीकियां, फिर उसका एनकाउंटर हो जाना, फिर नज़दीकियां हो जाना काला जठेड़ी से, और एक वक्त के बाद ऐसी स्थिति पैदा हुई कि 2021 में पुलिस ने दोनों को ही गिरफ्तार कर लिया। तो क्या अब अनुराधा का क्राइम से कोई लेना देना नहीं है? वो क्लेम करती है बिल्कुल नहीं है। हालांकि ये जांच का विषय है, लेकिन अब शादी हो रही है। ये वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों जरूर बताइएगा। Thank you.